Mangala Vidya Mandir के सभी छात्रों को आपकी हिंदी की शिक्षिका लोना का नमस्कार। बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक व्याकरण के एक भाग है, वो है वचन। आज हम जानेंगे वचन के बारे में। तो वचन किसे कहते हैं? अभी हम जानेंगे वचन की परिभाषा को। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से संख्या का बोध होता है उसे वचन कहते हैं। मैं दोबारा एक बार बोल रही हूँ, संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से संख्या का बोध होता है उसे वचन कहते हैं। वचन में दो प्रकार है, वो है एक वचन और बहुवचन। दोबारा मैं कहूँगी, वचन में दो प्रकार है, वो है एक एक वचन और बहुवचन। वचन आप वचन को आप अंग्रेजी में क्या कहते हैं? जैसे कि सिंगुलर प्लूरल जो कहते हो, उसी चीज को हम हिंदी में क्या कहते हैं? वचन कहते हैं। सिंगुलर का मतलब है एक वचन, प्लूरल का मतलब है बहुवचन, जो हम हिंदी में कहते हैं। तो आगे हम देखेंगे बच्चों एक वचन के बारे में। शब्द के जिस रूप से एक ही व्यक्ति, वस्तु या प्राणी के होने का बोध हो उसे एक वचन कहते हैं। कौन सा भी शब्द हो सकता है या कौन सा भी एक व्यक्ति या वस्तु या प्राणी कुछ भी हो सकते हैं, पर उन सब शब्दों में हमें एक ही वस्तु का पता चलता है, मतलब एक ही चीज है करके हमें पता चलता है, उसे हम क्या कहते हैं? एक वचन कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पे देख सकते हैं उदाहरण, किताब, माला, बिल्ली। इन तीनों चित्रों में आपको एक एक वस्तु ही नजर आ रहा है, मतलब एक ही किताब है, एक ही माला है और एक ही बिल्ली है, है ना। तो ये सब क्या है? एक वचन के उदाहरण है। उसी तरह अभी हम देखेंगे बहुवचन को। शब्द के जिस रूप से एक से अधिक व्यक्ति, वस्तु या प्राणी के होने का बोध हो उसे बहुवचन कहते हैं। मतलब कौन सा भी शब्द है, उस शब्द में एक से अधिक व्यक्तियों के बारे में या वस्तुओं के बारे में या प्राणियों का बारे में हमें पता चलता है, उसे हम क्या कहते हैं? बहुवचन कहते हैं। जैसे कि आप एग्जाम्पल देख सकते हैं, किताबें, मालाएं, बिल्लियाँ। देखिए, इन तीनों चित्रों में आपको क्या नजर आ रहा है? वस्तु एक है पर कितने सारे हैं एक ही वस्तु में, जैसे कि किताब में बहुत सारे किताबें हैं वहां पर, है ना। सो माला, देखिए वहां पर दो मालाएं हैं और यहाँ पर तीन बिल्लियां हैं, तो हम तीन बिल्ली कहते नहीं, तीन बिल्लियां हैं, दो मालाएं हैं और बहुत सारे किताबें हैं, तो हम किताब नहीं कहते हैं। वहां पे बहुत सारे हो तो हम क्या कहेंगे, उसे किताबें कहेंगे। तो बच्चों आपको पता चल गया ना एक वचन और बहुवचन का जो डिफरेंसेस है, जो व्यत्यास के बारे में आपको पता चल गया ना। किसी भी वस्तु में एक वस्तु के बारे में जब पता चलता है उसे हम एक वचन कहते हैं, या एक से अधिक वस्तु या एक से अधिक संख्या के बारे में जो पता चलने वाले शब्दों को क्या कहते हैं, हम बहुवचन कहते हैं। तो आगे हम देखते हैं इनके बारे में कुछ एग्जाम्पल देखते हैं, कुछ उदाहरण देखते हैं जो हमेशा एक वचन रूप में ही रहता है। जैसे कि क्रोध, क्षमा, जल, जनता, छाया, प्रेम, पानी, दूध, हवा, आग, वर्षा, ये सब हमेशा एक वचन रूप में ही रहता है। ठीक है, जैसे कि आप पानी, आप देख सकते हैं ग्लास में बहुत सारा पानी है, तो आप उसको बहुवचन रूप करके आप सोच नहीं सकते हो, पानी हमेशा एक वचन रूप में ही रहता है। जैसे कि वर्षा, वर्षा मतलब बारिश, बारिश भी ऐसे ही हमेशा वो एक वचन रूप में ही रहता है। उसी तरह कुछ शब्द है वो हमेशा बहुवचन रूप में ही प्रयोग होता है, जैसे कि प्राण, समाचार, प्रजा, दर्शन, आंसू, केश, बाल, रोम, हस्ताक्षर, ये सब शब्द हमेशा बहुवचन में ही प्रयोग होता है, बहुवचन रूप का ही है। ठीक है, उनमें से कोई डाउट नहीं है, आप याद रख लीजिए इन सब चीज़ों को। ये सब वो शब्द क्या है, हमेशा एक वचन और बहुवचन रूप में ही रहता है। जैसे कि आप देख सकते हैं बाल, हम देख सकते हैं बाल बहुत सारा है ना, हाँ, तो बाल एक शब्द है पर वो हमेशा बहुवचन रूप का शब्द है। हस्ताक्षर, हस्ताक्षर मतलब सिग्नेचर, जो सिग्नेचर करते हैं बहुत सारे वहां पे लेटर्स रहता है, अल्फाबेट्स रहता है, है ना, तो वो हमेशा क्या है, बहुवचन रूप में ही रहता है। ठीक है ना बच्चों, तो आगे हम देखते हैं जैसे कि आदर सम्मान के लिए बहुवचन शब्द का प्रयोग। हम हमेशा आदर सम्मान करने के लिए बहुवचन का प्रयोग करते हैं। जैसे कि महात्मा गांधी जी सबको प्यारे ते, जहाँ पर ते का प्रयोग हो रहा है वहाँ पर इसका मतलब क्या है, हम उनको महात्मा गांधी जी एक व्यक्ति है, एक ही व्यक्ति के बारे में बात कर रहे हैं, पर महात्मा गांधी जी बड़े हैं, जो देश की राष्ट्रपिता कहलाते हैं, तो उनके बारे में हम उनको सम्मान देने के लिए हम क्या कहते हैं, वहाँ पे बहुवचन रूप का प्रयोग लेते हैं। जैसे कि ते का प्रयोग हम वहाँ पर कर रहे हैं। जैसे कि दूसरा उदाहरण है, पिताजी घर लौटकर आए हैं। देखिए है के ऊपर डॉट आया है, अनुस्वार आया है, मतलब वहां पर क्या है, वो बहुवचन रूप को दर्शाती है। जैसे कि पिताजी, पिताजी बड़े हैं तो हम उनको आदर देने के लिए, उनको सम्मान देने के लिए हम क्या करते हैं, उनको बहुवचन रूप में प्रयोग करते हैं। पिताजी घर लौट कर आए हैं, है के ऊपर जो अनुस्वार नजर आ रहा है उसमें आपको पता चलता है कि वो बहुवचन रूप में है। जैसे कि कुछ शब्द होता है, कुछ शब्दों में ऐसे कुछ अलग शब्द मिलकर क्या होता है, वो एक बहुवचन रूप में मारपाड़ होता है। जैसे कि गण, जाति, वर्ग, जन, इन शब्दों को अन्य शब्दों से जोड़ने से बहुवचन बनता है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे बालक, बालक, बालक वर्ग बन जाता है, तब वो बहुवचन रूप बन जाता है। जैसे कि स्त्री, स्त्री जाति कहते हैं, स्त्री जाति वो एक बहुवचन रूप का एग्जाम्पल है। जैसे कि गुरु, गुरुजन, बहुत सारे गुरु है तो उन गुरुजन कहते हैं, वो एक प्लूरल फॉर्म है, बहुवचन रूप है। देवगण मतलब एक देव नहीं, वहां पर बहुत सारे अलग अलग देव है तो हम क्या करेंगे, देवगण कहते हैं। जैसे कि गण, जाति, वर्ग या जन, इन सब शब्दों को मिलाकर क्या होता है, बहुवचन रूप में बदलाव होता है। जैसे कि यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स है, आप देख सकते हैं, एक वचन और बहुवचन के उदाहरण देख सकते हैं। जैसे कि घोड़ा, बच्चा, रोटी, तितली, उंगली, इन सब का बहुवचन क्या है, ये सब एक वचन रूप में, क्योंकि घोड़ा, यहाँ पर हमको घोड़ा पढ़ते हैं, हमको पता चलता है कि वहाँ पर सिर्फ एक ही एक घोड़ा है, है ना। जैसे कि रोटी, बच्चा, इन सब में पता चलता है एक ही एक चीज के बारे में बोल रहे हैं। वही हम बहुवचन रूप में कैसे देखेंगे, जैसे कि घोड़ा, घोड़े का बहुवचन रूप है घोड़े, बच्चा, बच्चे, रोटी, रोटियां। देखिए जो मात्रा में बदलाव हुआ है, ई की मात्रा में बदलाव हुआ है, ध्यान दीजिए, या और चंद्रबिंदु लगता है वहां पर। बाद में तितली, देखिए तितली, ई की मात्रा में बदलाव है फिर से, तितलियां, बहुवचन रूप क्या है, तितलियां। उंगली, उंगलियां, देखिए उंगली, ई की मात्रा में कैसे बदलाव होता है। और घोड़ा और बच्चा, उसमें देखिए आखिर में आ की मात्रा है, तो आखिर में आ की मात्रा हो तो बदलाव में बहुवचन रूप में क्या होता है, एक ही मात्रा में वो बदलाव होता है। और आखिर में ई की मात्रा होने से ई की मात्रा और या चंद्र बिंदु, देखिए ऐसा एक टेक्निक है, आपको हमेशा याद रखनी चाहिए। ठीक है बच्चों, तो बच्चों, यहीं पर हमारी वचन की पढ़ाई समाप्त होती है। आशा करती हूँ कि आज की पढ़ाई आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। इसके संबंधित कक्षा कार्य मैं आपको भेज दूंगी। धन्यवाद।